दोस्तों, आजकल घर में सभी के घरों में इस टाइप की अलमारियाँ तो कई होती हैं, लेकिन इसका सुरक्षा करना भी ज़रूरी होता है, नहीं तो ये अलमारी बहुत ही गंदी हो जाती है धूल मिट्टी के कारण। जब हवा चलती है तो घर में थोड़ी बहुत कितनी भी बाय बंद रहे, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत धूल मिट्टी आती रहती है, जो कि खुला हुआ सामान जो रहता है उस पर धूल मिट्टी बैठ जाती है। तो दोस्तों, आज हम आपको अलमारी की सुरक्षा करना बताएंगे। सुरक्षा करने के लिए आज हम आपको इस तरीके की साड़ी का यूज करके बहुत ही अच्छे से इसका अलमारी का कवर बनाएंगे, जिससे आपकी अलमारी देखने में भी सुंदर लगेगी और बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेगी। देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगने वाली है। आप इस वीडियो को देख लेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से अलमारी का कवर बना लेंगे। आपके पास इस टाइप की हैवी साड़ियाँ तो बहुत रखी होंगी, क्योंकि अब हैवी साड़ियाँ लेनी पड़ती है। तो इसे पहन करके हम इसे कथरी पर भी नहीं चढ़ा सकते, बिस्तर पर भी नहीं चढ़ा सकते, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत सितारा रहता है जो कि गड़ता है। तो इसलिए इसका यूज हम कैसे करें, जैसे अलमारी का कवर बना करके कर लेंगे और उसके बाद जो बारजा होता है घर में उसका कवर भी बना करके यूज कर सकते हैं। तो चलिए आज हम इस साड़ी से अलमारी का बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही सुंदर सा कवर बनाएंगे। दोस्तों, कवर बनाने के लिए हमें एक साड़ी चाहिए और एक पुराना बेडशीट। ये हमारा पर्दा था, पर्दा हम काट करके इसे सिल लिए हैं, थोड़ा कपड़ा बचा हुआ था तो इसका हम कवर बनाएंगे। तो इसे हम रख देते हैं। सबसे पहले अलमारी का मेजरमेंट कर लेते हैं। अलमारी का मेजरमेंट हम सबसे पहले ये चौड़ाई करेंगे। तो यहाँ से हम इंची टेप लगाएंगे और उसके बाद यहाँ ला करके देखेंगे तो यहाँ पर हमारा बयालीस आ रहा है। इसकी चौड़ाई जो है बयालीस है। अब इसके बगल की चौड़ाई देख लेते हैं। यहाँ पर बीस इक्कीस के आसपास पहुँच रहा है। तो इस तरीके से इसकी चौड़ाई हो गई। दोनों साइड यही सेम साइज लगेगी। अब ऊपर से हम मेजरमेंट कर लेते हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, अठहत्तर इतना लंबाई इसकी है। इस तरीके से हमें साड़ी को मेजरमेंट करके काटना पड़ेगा। तो साड़ी हम सबसे पहले अंदाज लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये साड़ी है। साड़ी में अक्सर इसी इतना ही लंबाई चौड़ाई होती है। तो यहाँ से इस तरीके से हम साड़ी को लगाएंगे, यहाँ कोने से यहाँ कोने तक। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम बराबर आ रहा है। तो इसलिए इसे हमें बीच में कट करना होगा, क्योंकि आगे के साइड में दरवाज़ा लगा होता है, दरवाज़ा खोलना बंद करना पड़ता है, तो इसलिए आगे के साइड में कट करना होगा। तो चलिए हम इसका मेजरमेंट करके इसे काट लेते हैं, उसके बाद आपको हम सिलना बताएंगे।
तो सबसे पहले हम यहाँ से इसकी लंबाई के कट करेंगे पीछे वाले पार्ट के लिए। इस तरीके से अच्छे से फैला करके तब इसकी लंबाई चौड़ाई मेजरमेंट करना है। किनारे से इंची टेप लगाएंगे, इस तरीके से मेजरमेंट करते हुए चले जाएंगे। क्योंकि इसकी लंबाई अठहत्तर है तो हमें अठहत्तर इंच काटना है। तो ये देखिए हम पहुंच गए हैं पचपन, छप्पन, यहाँ पर हमें कट करना होगा। ये देखिए दोस्तों अठहत्तर यहाँ पर हमें कट करना होगा। तो यहाँ हम सबसे पहले कैंची से कट का निशान लगा लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अठहत्तर इंच हो गया है। यहाँ अलमारी की पूरी लंबाई है। अब हम यहाँ से ऐसे सीधा सीधा कट कर लेंगे। तो अलमारी के लंबाई का ये हो चुका है। तो यहाँ से उसके बाद हम इसे फाड़ देंगे ना तो एकदम सीधा फट जाएगा। उसके बाद इसी नाप का हम और बाकी सब पार्ट काट लेंगे। तो अब हमें इंची टेप की ज़रूरत नहीं होगी, हम इसी नाप से कट कर लेते हैं। ये अठहत्तर इंच हमने पीछे के लिए कट कर लिया है। अब हम आगे के लिए कट कर ले रहे हैं और दोनों बगल का भी अठहत्तर अठहत्तर इंच कट करना पड़ेगा। तो हम इस तरीके से इसे नाप करके उसके बाद कट करेंगे। फिर से हम वही सेम प्रोसेस करेंगे। उसके बाद ये दोस्तों देखिए इतनी साड़ी बची हुई है, इसका अब हम क्या करेंगे बाद में देखेंगे। अभी हमें एक पार्ट इसी नाप का और चाहिए तो इसके लिए हम दूसरी साड़ी का प्रयोग करेंगे। तो हम दूसरी साड़ी ले लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। दोस्तों ये देखिए हमने सेम कलर की दूसरी साड़ी भी ले आया है। अब हमें इसी तरीके से एक पार्ट और कट करना है, यानी कि हमें तीन पार्ट करना है। एक पार्ट आगे के लिए, एक पार्ट पीछे के लिए, एक पार्ट में दोनों बगल में हो जाएगा। तो इस तरीके से हम नाप लेंगे, उसके बाद इसे भी उसी नाप से काट कर लेंगे। जो गोट वाला पार्ट है, यानी कि जो बहुत हैवी है, इसे हम आगे की तरफ लगाएंगे और बाकी जो है ये जो दूसरी साड़ी है इसे हम पीछे लगा देंगे। और वो जो आम, बगल के लिए है, गोट वाले के पार्ट में से आधा आधा पार्ट निकलेगा तो वो हम बगल में लगा देंगे। तो ये अब साड़ी हमारी इतनी बच गई है तो इसे हम दूसरे काम में यूज कर लेंगे। अब चलिए हम कवर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पीछे वाला पार्ट जोड़ लेंगे अलमारी के कवर में।
तो ये हम उसी नाप का ऊपर का पार्ट जोड़ लिए, जोड़ करके ले लिए हैं। इस पर आप बेडशीट भी लगा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर थोड़ा मोटा कपड़ा लेना होगा जिससे धूल मिट्टी न आने पाए। तो ये हमने ले लिया है, ये पर्दे का कपड़ा है। तो अब हम चलिए इसे बनाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये आपको ये ये वाला पार्ट नहीं सिलना है पहले पहले ये वाला पार्ट सिलना है जो कि चौड़ाई वाला होता है। तो इसे हम सिल लेते हैं सबसे पहले यहाँ चौड़ाई वाले पार्ट पे लगा करके। तो सबसे पहले मशीन में धागा भरना है। हमारे मशीन में बाबिन में थोड़ा धागा है, जब ख़त्म होगा तब हम भरेंगे। तो इस तरीके से यहाँ से लगाएंगे और इसे सिलेंगे, यानी कि आपको समझ में आ गया होगा ये चौड़ाई वाला पार्ट है। तो इसे हम सिलते हैं पहले। तो हम ये वाला पार्ट जॉइंट कर लेते हैं, उसके बाद आपको आगे बताते हैं कि का, क्या जोड़ना है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पहला पार्ट सिल उठा है। अब हम दूसरे पार्ट को सिलेंगे। तो दूसरे पार्ट को सिलने से पहले यहाँ पर थोड़ी जगह छूटी हुई है, इसका भी हमें उपयोग करना होगा, तो इसलिए हमने ये ज़्यादा थोड़ा जगह छोड़ दिया है। तो अब हम चलिए इस पार्ट को सबसे पहले आधा कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, जो हमने लंबा लंबा कट कर लिया है, इस पार्ट को हमें सबसे पहले आधा कर लेना होगा। तो हम यहाँ से इसे डबल कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर कैंची से कट कर देंगे, तो ये एकदम सीधा सीधा आधा हो जाएगा। तो ये हम सामने के पार्ट में लगाएंगे जिससे देखने में सुंदर लगे, क्योंकि अलमारी का कवर बना रहे हैं तो अलमारी का कवर पीछे तो नहीं दिखता है लेकिन सामने दिखता है। उसके बाद ये हमारा पीछे बगल का पार्ट है, तो बगल के पार्ट में हम इसे जॉइंट कर लेते हैं। तो यहाँ से हमें ये देखिए, यहाँ से हमें लगाना है, इसमें जॉइंट भी करना होगा ना। तो सबसे पहले ये चौड़ाई देख करके लगाएंगे, उसके बाद ये ये जो है दोनों में जॉइंट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम चौड़ाई जॉइंट कर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। ये थोड़ा सा बढ़ा करके इसे छोड़ देंगे। ये देखिए दोस्तों, आधा इंच इसे छोड़ देंगे जिससे दोनों जॉइंट करने में दिक्कत ना हो। यहाँ से हम फिर मशीन लगाएंगे और उसके बाद इसे सिल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, चौड़ाई वाला भी एक पार्ट जुड़ गया है। अब उसके बाद हम सामने के लिए जोड़ेंगे। तो सामने के लिए हमने जो ये आधा कट करके रखा है इसे जॉइंट करेंगे जिससे यह देखने में सुंदर लगे। तो इसके लिए हम यहाँ से शुरू करेंगे। ये जो है गोटा वाला पार्ट, ये बीचों बीच में पड़े, जो जिससे उस साइड का भी और इस साइड का भी दोनों बीचों बीच में पड़ेगा, ये देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ से हम पहले इसे लगा लेते हैं यहाँ से।
तो सेम उसी तरीके से थोड़ा सा बढ़ा करके छोड़ना है और उसके बाद इसे सिला, सिल लेना है। ये हम पहले जॉइंट कर लेते हैं, उसके बाद जहाँ पर ये ख़त्म होगा सेम वहीं से थोड़ी उसके ऊपर ही रख करके वो दूसरा वाला पार्ट भी हम सिलेंगे। तो इसे हम सिल लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो हमने एक पार्ट और कट कर लिया था उसको भी हम डबल कर देंगे और उसके बाद इसे भी कट करके फाड़ लेंगे। तो एक बगल के लिए हो जाएगा, एक सामने के लिए। तो हम इसे फाड़ कर तब आपको दिखाते हैं कि इसे कैसे जोड़ना है। अब वैसे आप तो समझ ही गए होंगे क्या कैसे बनाना है। तो इस वाले पार्ट को हम रख देंगे और ये जो ज़्यादा हैवी है इसे हम जॉइंट करेंगे। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये हम पहले पार्ट को जॉइंट कर लिए हैं, अब यहीं से हम दूसरे पार्ट को भी जॉइंट करेंगे। ये देखिए तो दोस्तों, हमने उस वाले पार्ट को भी जॉइंट कर लिया। अब ये बगल वाला पार्ट जो एक बचा है इसे भी हम इसी तरीके से जॉइंट कर लेंगे। इसको जोड़ने के बाद उसके बाद हम चारों कोने पर जो रखे हैं, थोड़ा बढ़ा बढ़ा के कपड़ा छोड़े हुए हैं, उसको जॉइंट कर देंगे। हमारी अलमारी की कवर बन करके तैयार हो जाएगी। अब ये देखिए दोस्तों, हमने चारों कोने पर सिल लिया है। अब हमें इस टाइप से चारों कोनों पर दोनों पकड़ पकड़ करके अच्छे से पूरी सिलाई लगा देना है। ध्यान रहे कि आगे वाले जो पार्ट हम खोले हुए हैं, ये दोनों पार्ट आपको नहीं सिलना है और बाकी चारों कोनों पर इसे सिल लेना है। तो हम चारों कोनों पर इसी तरीके से सिल करके उसके बाद आपको दिखाते हैं कि आगे आपको क्या करना होगा। अलमारी पे आपको कवर लगाना होगा। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो आप अलमारी का कवर आसानी से बना पाएंगे। आप कोई भी अलमारी का कवर बना सकते हैं। दोस्तों ये आप देख सकते हैं हमने चारों पार्ट को जोड़ लिया है। अब उसके बाद हमें करना को क्या होगा, ये आगे हमें खुला नहीं रखना होगा, इसलिए हमें इसमें डोरी लगानी होगी। तो हम तीन डोरी इधर लगाएंगे, एक दो और उसके बाद तीन, तीन इधर लगाएंगे, तीन इधर लगाएंगे। तो डोरी आप चाहे तो सिल लें, नहीं तो हम ये जो पर्दे वाला कपड़ा रखे हैं इसी से पतला पतला काट करके लगा दे रहे हैं। तो हम लगा दे रहे हैं डोरी। उसके बाद अलमारी में आपको लगा करके दिखाएंगे अलमारी कैसी दिख रही है। तो हम डोरी लगा लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, हमने एक डोरी तैयार कर ली है। अब हम इसमें डबल कर देंगे और इसे हमें जॉइंट करना होगा। तो जॉइंट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक डोरी हम लगाएंगे। तो इस तरीके से नीचे दबा देंगे और उसके बाद ये मजबूत कर देंगे तीन चार बार चला करके।
बहुत ज़्यादा मजबूत करेंगे क्या करने, ये थोड़ा सा ही रहेगा, क्या इससे कुश्ती खेली जाएगी। बस ये हो गया, एक डोरी लग गई। और इसी तरीके से इधर भी नाप करके हम दूसरी डोरी लगा देंगे। यहाँ पर नाप करके हम इसी तरीके से तीन डोरी लगा देंगे, एक ऊपर एक नीचे और एक बीच में। तो हम डोरियों को लगा लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं अलमारी पे कवर चढ़ा करके। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारा अलमारी का कवर बन करके तैयार हो गया। अब हम चलिए इसे आपको अलमारी पर लगा करके दिखाते हैं, तब आपको समझ में आ जाएगा कि ये कवर कैसा बना हुआ है। तो चलिए हम सबसे पहले इसे सीधा कर लेते हैं, उसके बाद अलमारी पर लगाते हैं। तो हाँ दोस्तों, ये देखिए हमारी अलमारी का कवर बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसे इस डोरी को इस तरीके से बांध देंगे। यदि आपको खोलना हो तो इसे खोल दीजिए और उसके बाद इस तरीके से अलमारी को खोल सकते हैं और उसके बाद इसे बंद भी कर सकते हैं और फिर इस डोरी को बांध देना है। ये देखिए दोस्तों, सुंदर सा अलमारी का कवर बन करके तैयार हो गया है। आप भी इस तरीके से अपने अलमारी को सुरक्षित रख सकते हैं, धूल मिट्टी से बचा सकते हैं। ये देखिए हमारा अलमारी का कवर बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। एक वीडियो हमने नीचे झलरी लगा करके बनाई थी, उस पर आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया। इसी तरीके से इस वीडियो पर भी अपना प्यार और सहयोग देते रहिएगा, जिससे इस तरीके से अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए हम भी मोटिवेट हों। तो धन्यवाद।